हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों, इस क्लास में हम डिस्कस करते हैं जो हमारा सब्जेक्ट है training Methodology, उसका जो bharat skill का क्वेश्चन बैंक है उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। आज ये हमारी चौथी क्लास है, इससे पहले तीन क्लास हो चुकी है। ठीक है, तो जिन स्टूडेंट ने अभी तक वो क्लास नहीं देखी है तो वो चैनल पे जाके एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बनी हुई है, वो वहाँ पर जाकर देख सकता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले एक छोटा सा टेस्ट सीरीज के बारे में जानकारी देखिए। जो टेस्ट सीरीज है training Methodology और वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस, ये दो टेस्ट सीरीज है। ठीक है, तो जो स्टूडेंट इसको लेना चाहता है वो ले सकता है। ये ऑफर बढ़ गया, ये ऑफर संडे तक रहेगा। ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट के जैसे फ़ोन भी आते हैं तो बोलते हैं कि सर हमें आज ही पता लगा है तो मैं कर लूँगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये संडे तक रहेगा। जो स्टूडेंट लेना चाहता है वो ले सकता है। इसे लेने का बेनिफिट क्या होगा, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। इसे लेने का बेनिफिट ये होगा, जो निमी के अकॉर्डिंग जो राइट आंसर होता है, ठीक है, वो निमी के अकॉर्डिंग जो राइट आंसर होता है वही आपको इसमें जब आप टेस्ट दोगे वही आंसर देखने को मिलेगा। ठीक है, क्योंकि आप लोगों को पता होगा जब आप फाइनल एग्जाम देते हो तो उसके बाद कोई ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते आप किसी भी क्वेश्चन पर। ठीक है, जो आंसर निमी के अकॉर्डिंग सही होता है वही सही माना जाता है। जो ये टेस्ट सीरीज बनी है उसी के अकॉर्डिंग ये बनी है, तो जो स्टूडेंट लेना चाहता है वो ले सकता है। उसको लेने के लिए सिंपली जो ये WhatsApp नंबर आप देख रहे हो इस पर वो कॉन्टैक्ट कर सकता है, WhatsApp नंबर जो आप देख रहे हो स्क्रीन पर। ठीक है, बाकी जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर ले, क्योंकि यहाँ पर आपको जो पीडीएफ है और जो अपडेट है वो टाइम टू टाइम यहाँ पर भी मिलती रहती है। ठीक है, जो ये आप पीडीएफ देख रहे हो ये भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप इसको देख सकते हो। ठीक है, बाकी जो स्टूडेंट इस चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर आपको CITS से रिगार्डिंग सारी अपडेट मिलती रहती है। तो दोस्तों, इससे पहले मैंने आपको बताया था कि तीस क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, आज हम इकतीसवां क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है which one of the following is the best tool for scheduling class work priorities and due dates. कक्षाओं, कार्य प्राथमिकताओं और देय तिथियों को निर्धारित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अच्छा साधन है। देखिए, अगर आपको कोई कार्य करना है कक्षा में, ठीक है, किस तारीख को क्या करना है, उन सारी चीज़ों का निर्धारण करना है, उनको निर्धारित करना है, तो उसके लिए क्या साधन है? कैलेंडर उसके लिए सबसे अच्छा साधन है। ठीक है भाई, कैलेंडर के हिसाब से आप अपना शेड्यूल बना पाओगे, कैसे क्या करना है, जो आप कार्य है किस कार्य को किस दिन प्रायोरिटी देनी है, वो कैलेंडर के हिसाब से आप कर सकते हो। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, ये देखिए, ये कहता है A dash is the one who knows the way goes the way and shows the way, यानी एक वह है जो जानता है, रास्ते पर चलता है और रास्ता दिखाता है। कौन होता है वो, उसको बोलते हैं हम लीडर। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, लीडर हो जाएगा। जो क्या करता है भाई, उस जो आपको कोई रास्ता दिखा रहा है उस रास्ते के बारे में जानता है और उस रास्ते पर चलता है, यानी क्या हो जाएगा वो, लीडर। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए, ये अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है। देखिए इसको ध्यान से देखिए, क्वेश्चन नंबर तैंतीस को, how many bits are there in one nibble, एक निबल में कितने बिट्स होते हैं? तो इसको आपको याद रखना पड़ेगा, चार बिट्स होते हैं। ठीक है, एक निबल में कितने बिट्स होते हैं, चार बिट्स होते हैं। ठीक है, बाकी आप अगर, क्योंकि यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनता है तो इसलिए आप इस डाटा को ध्यान रख सकते हो। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सिंपली जो स्क्रीन पर ये आप डाटा देख रहे हो इसको आपको एक बार पढ़ लेना है, ये आपके ध्यान हो जाएगा। ठीक है, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिलेगी, तो वहाँ पर एक बार आप इसको पढ़ लेना। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर चौंतीस कोच, जिसको देखिए, which one of the following is not an email service, यानी निम्नलिखित में से कौन सी एक ईमेल सेवा नहीं है। तो जैसे आप सिंपली पहला ऑप्शन पढ़ते हो याहू मैसेंजर, तो ये क्या है, याहू मैसेंजर। तो जो याहू मैसेंजर है ये क्या है, ईमेल सेवा नहीं है। ठीक है, बाकी जीमेल हो, रेडिफ मेल हो, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक हो, ये सभी क्या है, एक ईमेल सर्विस है। जो याहू मैसेंजर है वो ईमेल सर्विस नहीं है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है, बाकी इसके ऊपर मैं थ्योरी क्लास बहुत ही जल्द लेके आऊँगा ब्लूम टैक्सोनॉमी के ऊपर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या कह रहा है, when was Bloom taxonomy of educational objective created. Bloom की शैक्षिक उद्देश्यों की टैक्सोनॉमी कब बनाई गई थी, यानी जो ब्लूम ने जो टैक्सोनॉमी दी थी एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव की, ठीक है, ये कब आई थी, तो ये आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ छप्पन में ये आई थी। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा आपका। कब आई थी ये, उन्नीस सौ छप्पन में इन्होंने दी थी ब्लूम ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये एग्जाम में आता भी है, इसको ध्यान से देखिए। ये कह रहा है क्वेश्चन नंबर छत्तीस में, the correct correct sequence of four step method of teaching is, यानी शिक्षण की चार चरण पद्धति का सही क्रम है। आपने अपना लेसन प्लान तो देखा ही होगा, ठीक है, तो लेसन प्लान में क्या होता है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पहले होता है प्रिपरेशन, प्रिपरेशन के बाद क्या होता है प्रेजेंटेशन, और प्रेजेंटेशन के बाद क्या होती है एप्लीकेशन, और एप्लीकेशन के बाद क्या होता है टेस्टिंग। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, अच्छा क्वेश्चन है। ये कह रहा है national policy of skill development and entrepreneurship was launched in, यानी कौशल विकास और उद्यमिता की राष्ट्रीय नीति कब शुरू की गई थी? तो ये शुरू की गई थी 2015 में। ठीक है, कब शुरू की गई थी? 2015 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये रहा क्वेश्चन अड़तीस, ये कहता है which one of the following is not a method of acquiring skill, यानी निम्नलिखित में से कौन सा कौशल प्राप्त करने का तरीका नहीं है। ठीक है, तो देखिए मैंने ये आपको टॉपिक पढ़ाया भी था, मेथड ऑफ एक्वायरिंग स्किल। ठीक है, तो मेथड ऑफ एक्वायरिंग स्किल में क्या होता है? ऑब्जर्वेशन होती है, ऑब्जर्वेशन के बाद क्या होता है? पार्टिसिपेशन होता है, पार्टिसिपेशन के बाद क्या होता है? इमिटेशन होता है, इमिटेशन के बाद रिपीटेशन होता है। देखिए लीडरशिप के थ्रू आप क्या कौशल प्राप्त कर सकते हो? नहीं कर सकते हो। तो इसका आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? लीडरशिप हो जाएगा, क्योंकि इसने क्या पूछा है? कौशल प्राप्त करने का तरीका नहीं है, तो लीडरशिप हो जाएगा। देखिए यहाँ पर इसको समझिए, इसको आपको ध्यान रखना है। ये आप जो देख रहे हो मेथड ऑफ एक्वायरिंग स्किल, तो ये क्या है? ये मेथड है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो, ये <clears throat> ये मेथड है, यानी जो हम एक्वायर करते हैं स्किल को, ठीक है, उसमें क्या होता है? ऑब्जर्वेशन। मान लेते हैं सिंपली इसको ऐसे समझो, जैसे आप कोई प्रैक्ट कोई टीचर आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहा है, तो अब आप उसको देख रहे हो, यानी क्या कर रहे हो, उसको ऑब्जर्व कर रहे हो। ऑब्जर्व करने के बाद आपका पार्टिसिपेशन भी बढ़ेगा, यानी सहभागिता बढ़ेगी। उसके बाद क्या होगा? इमिटेशन यानी अनुकरण, यानी आप क्या करोगे? नकल करोगे, जैसे टीचर आपको बता के गया है आप उसी तरीके से प्रैक्टिकल करोगे जैसे उन्होंने बताया है। ठीक है, उसके बाद रिपीटेशन करते हो आप, यानी उस काम को फिर दोबारा करते हो जिससे आपकी स्किल क्या होती है? अच्छी होती है। ठीक है, तो ये मेथड ऑफ एक्वायरिंग स्किल है, ये आप देख लो। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, ये कहता है in learning psychology skill is related to hand. देखिए स्किल किससे रिलेटेड है? हैंड से रिलेटेड है। In the same way attitude, attitude पूछा है किससे रिलेटेड है, तो आपको ध्यान रखना है जो एटीट्यूड है वो आपका हार्ट यानी हृदय से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चालीस, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, इसको देखिए ध्यान से। ये क्वेश्चन जो मैं अब आपको बता रहा हूँ सेम ऐसा ही क्वेश्चन मैंने शुरुआत में जो क्वेश्चन नंबर दो था उसको डिस्कस किया था, तो यहाँ पर इसको समझना थोड़े डिफरेंस है और मैंने उस टाइम पर भी आपको बताया था। ये कह रहा है storing the information in mind and recalling whenever it needed. ठीक है, ये क्या कर रहा है? रिकॉल कर रहा है whenever it is needed against stimulus.
response is called. देखिए वहाँ पर क्या कर, क्या कर रहा था, वो रिकॉल कर रहा था, लेकिन कब, नीड जो स्टिमुलस के अकॉर्डिंग था, ठीक है, तो वहाँ वहाँ पर हमने ऑप्शन क्या लगा था, रिकॉल यानी रिकल रिकलेक्शन, पुनः स्मरण। लेकिन यहाँ ये अग्नेस्ट की बात कर रहा है, अग्नेस्ट। मैंने उस टाइम पर भी आपको बोला था जब आप रिकॉल करते हो स्टिमुलस के अग्नेस्ट, ठीक है, तो उस टाइम पे आपका क्या होगा, रिटेंशन यानी अवधारणा आपका आंसर होगा। एक बार क्वेश्चन नंबर दो दोबारा फिर देख लेना, ठीक है, इसको ध्यान रखना। अगर वो अग्नेस्ट ऑफ स्टिमुलस कहता है तो आपका आंसर होगा रिटेंशन, अवधारणा। अगर सिंपल स्टिमुलस लिखा आता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में आपका रिकलेक्शन होगा। इसका आपको ध्यान रखना है। ये सेम एक जैसे ही क्वेश्चन है, थोड़ा ही डिफरेंस है, ठीक है, तो इसको अच्छे से एक बार देख लेना। जो पहली मैंने वीडियो बनाई थी उसमें जो क्वेश्चन नंबर दो है, ठीक है, तो सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, बस डिफरेंस अग्नेस्ट का है, ठीक है, तो इसको एक बार चेक कर लेना। अगर ये अग्नेस्ट स्टिमुलस की बात करता है तो आपका ऑप्शन हो जाएगा रिटेंशन यानी अवधारणा, ठीक है। तो ये आज का आपका लास्ट क्वेश्चन था। बाकी अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि सर इस क्वेश्चन में डाउट है, तो मैं जैसे अगली वीडियो लेके आऊँगा तो उसमें आपका डाउट क्लियर कर दूंगा, ठीक है। बाकी मैं आपको बता दूं, अपनी तैयारी धीरे धीरे करते रहिए, ये डेली आपको दस क्वेश्चन मिलते रहेंगे, ठीक है। बाकी जो स्टूडेंट टेस्ट सीरीज लेना चाहता है वो ले सकता है, टेस्ट सीरीज का आपको फ़ायदा ही होगा, ठीक है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, जब आपके एग्ज़ाम की डेट शीट आएगी ना, तो आप देखना प्रैक्टिकल, और प्रैक्टिकल के जस्ट एकदम बाद आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। तो कहीं ऐसा ना हो कि आपको रिवीजन का टाइम भी कम मिले, तो इसलिए प्रॉपर अपनी तैयारी अच्छे से करते रहे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी किसी भी स्टूडेंट का अगर कोई डाउट है तो वो नीचे कमेंट करके पूछ सकता है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कर देना और कमेंट करके बताया करो कि वीडियो अच्छी लगी या क्या कमी थी, जो भी कमी है वो आप कमेंट करके बताया करो।